Hello friends, I am your study mate SARIKA RAMOLA और हिंदी में आज करने वाले हैं हम सूरदास जी को, इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। फ्रेंड्स, इससे पहले भी मैंने हिंदी में बहुत सारे लेखक करवा दिए हैं, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन आंसर भी करा दिए हैं। बाकी आप प्लेलिस्ट में जाके करंट अफेयर भी देखिएगा एक बार फिर से, और साथ ही बहुत सारे क्वेश्चन पेपर मैंने डाले हुए हैं पहले भी। वो क्वेश्चन जो हैं वो कॉमन है, चाहे उनमें उत्तराखंड हो, हिंदी हो, जनरल स्टडी हो, सारे क्वेश्चन हैं, तो आप उनको भी प्लीज़ ज़रूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हम सूरदास जी को, और प्रश्न उत्तर के माध्यम से हम इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो इनसे रिलेटेड पूछे जाते हैं। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है, सूरदास जी का जन्म किस वर्ष हुआ था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? फोर्टीन सेवेंटी एट में हुआ था इनका जन्म। ठीक है, और कहाँ पर? रुनकता मार्ग पर, जो है आगरा और मथुरा के बीच में ये स्थान है। लेकिन कुछ विद्वान मानते हैं कि इनका इनकी जो जन्म हुआ था वो दिल्ली सीही में हुआ था। ठीक है, लेकिन इसका जो अभी तक माना गया है ऑथेंटिक आंसर, वो आप क्या करेंगे, रुनकता में। ठीक है, जो कहाँ पे है? आगरा और मथुरा रोड पे है। चलिए, इसके अलावा दूसरा क्वेश्चन है, सूरदास हिंदी साहित्य के किस काल के कवि माने जाते हैं? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? भक्ति काल के कवि माने जाते हैं। और आप देखिएगा सूरदास जी हिंदी के भक्ति काल के महान कवियों में शामिल हैं। ठीक है, हिंदी साहित्य में इन्होंने भगवान श्री कृष्ण के उपासक रहे हैं और अनन्य उपासक रहे हैं। ठीक है, और इसके अलावा इनको क्या कहा जाता है, जो ब्रज भाषा है उसमें इन्हें श्रेष्ठ कवि का दर्जा दिया गया है और हिंदी साहित्य का सूर्य भी सूरदास जी को कहा जाता है। ठीक है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूरदास ने किस भाषा में काव्य रचना की थी? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ब्रज भाषा इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भ्रमित गीत किसका अंश है? ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सूरसागर हो जाएगा। और ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, तो सूरसागर का अंश क्या है? भ्रमित गीत है। ठीक है, पांचवा क्वेश्चन है, अष्टछाप के सर्वश्रेष्ठ कवि कौन माने जाते हैं? तो इसका राइट आंसर भी क्या हो जाएगा? सूरदास जी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए छठा क्वेश्चन है, सूरदास जी ने अपने काव्य का मुख्य विषय किसे बनाया? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? कृष्ण भक्ति को बनाया। ठीक है, किसके उपासक थे? कृष्ण जी के उपासक थे। तो इस इनका जो विषय हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? कृष्ण की भक्ति हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा ग्रंथ सूरदास जी का है? तो इसमें चार ऑप्शन है। पहला है सूरसागर, दूसरा है सूरसारावली, तीसरा है साहित्य लहरी और चौथा है उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी हो जाएगा। ठीक है, तो इनको आप याद कर लेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, सूरदास जी के जो ग्रंथ हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूरदास जी के गुरु का नाम क्या था? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? श्री वल्लभाचार्य इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहीं पे आप नोट डाउन कर लीजिए कि सूरदास भक्ति के शुद्धाद्वैतवाद दार्शनिक आधार को मानते थे और जो ये दर्शन था शुद्धाद्वैतवाद, इसके जो प्रवर्तक थे वो श्री वल्लभाचार्य जी थे, ठीक है, इसे ध्यान रखेंगे। और साथ ही जो दर्शन है अन्य, वो भी क्वेश्चन जनरल स्टडी में पूछे जाते हैं, तो आप उनको भी देख लेंगे, यहीं पे उनको लिख दीजिएगा, ठीक है। चलिए नौवां क्वेश्चन है, निम्न में किसने कहा था कि सूर अपनी आंखों से वात्सल्य का कोना कोना छान आए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दसवां, सूर सागर में सर्वाधिक पद किसके हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा बाल लीला के, ठीक है। और किसकी बाल लीला के? भगवान कृष्ण के, ठीक है। ग्यारहवां क्वेश्चन है, सूर सागर में वर्णित राधा कृष्ण की लीलाओं की अनुरूपता है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? भागवत के द्वादश स्कंद में है, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछे गए हैं इसलिए मैंने डाले ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूरदास का प्रेम पक्ष लोक से न्यारा है, ये कथन किस विद्वान का है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भ्रमर गीत प्रसंग का प्रतिपाद है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सगुण भक्ति की महिमा का वर्णन और निर्गुण का खंडन करते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ से भी लगा सकते हैं कि सूरदास जी क्या है, सगुण शाखा से रिलेटेड है, ठीक है। चलिए चौदहवां क्वेश्चन है, भ्रमर गीत सूर सागर के भीतर का एक सार तत्व है, यह कथन किसका है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये कोटेशन आप याद रखिएगा, कई बार पूछ ली जाती है। पंद्रहवां क्वेश्चन है, भ्रमर गीत में भ्रमर का प्रतीक कौन है? तो राइट आंसर हो जाएगा उद्धव, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए सोलहवां क्वेश्चन है, निम्न में सूरदास का लोकप्रिय नाम क्या है? चार ऑप्शन है आपके पास और पहले देख लेते हैं कौन कौन से। पहला है अष्ट छाप का जहाज, तो ये भी बिल्कुल सही है इनका लोकप्रिय नाम। खंजन नयन, तो ये भी बिल्कुल सही है। वात्सल्य रस सम्राट, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो यानी आंसर हो जाएगा उपरोक्त डी, इन सभी नामों से जाना जाता था सूरदास जी को। चलिए सत्रहवां क्वेश्चन है, किस काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहा जाता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? भक्ति काल को कहा जाता है, ठीक है। तो हिंदी साहित्य के बारे में पूछा है तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? भक्ति काल आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबीरदास, तुलसीदास, सूरदास आदि किस काल के कवि माने जाते हैं? तो इसका राइट आंसर भी क्या हो जाएगा? भक्ति काल इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
चलिए उन्नीसवां क्वेश्चन है, पुष्टि मार्ग जिसे साधना मार्ग भी कहा जाता है में वल्लभाचार्य ने किस कवि को दीक्षित किया है? ऑप्शन है हमारे पास कुंभन दास, सूरदास, परमानंद दास, कृष्णदास और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी हो जाएगा, ठीक है। इनको क्या किया था? दीक्षित किया था वल्लभाचार्य ने। और आप यहीं पर एक क्वेश्चन और देख लीजिए कि जो पुष्टि मार्ग था इसका आधार था श्रीमद् भागवत, ठीक है। इसका आधार क्या था? श्रीमद् भागवत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कहा था समूचे भारतीय साहित्य में अपने ढंग का अकेला साहित्य है, इसी का नाम भक्ति साहित्य है, यह एक नई दुनिया है। ये किसने कहा था? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने ये कहा था, ठीक है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, सूरदास की मृत्यु किस वर्ष हुई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह सौ तिरासी में हुई थी, पारसौली में, ठीक है। कई बार स्थान पूछ लिया जाता है जन्म और मृत्यु का, तो आपने देखा सूरदास जी का जन्म हुआ चौदह सौ अठहत्तर सन में और मृत्यु हुई थी पंद्रह सौ तिरासी में, ठीक है। तो इसे ध्यान रखेंगे। तो ये थे सूरदास जी से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर, और एक बार उनकी रचनाएं देख लेते हैं, ठीक है। इसको जरूर आप देखिएगा, ये आप, आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि कई बार पूछी गई हैं। जैसे सबसे पहले सूरसागर, दूसरी है सूरसारावली, तीसरी है साहित्य लहरी और पांचवी है दमन, नल दमयंती, ये कई बार पूछी जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है नागलीला, फिर है गोवर्धन लीला और प्राण प्यारी। तो इनको आप इम्पोर्टेंट कर लीजिए, ये इम्पोर्टेंट ग्रंथ इनकी रचनाएं हैं जो एग्जाम में पूछी जाती हैं। तो ये हैं सूरदास जी। और चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक पढ़ते रहिए। धन्यवाद।